तो डिविजन और मुल्टिपूटिकेशन बैर 10 के लिए अंदर मुझे बहुत मज़ी की बात इस्प्लेइन की थी उन्होंने बच्चों को जो के बहुत असान है 4 सब्सक्राइब, यह 7 है जो के 10 से मुल्टिप्ला हो रहा है, ठीक है, तो 7 is 1 और 10 से मुल्टिप्ला हो रहा है, 1 and 10, तो सिंपल यह है, के 7 के साथ, 0 लगा जाएंगे सिंपली उन्होंने यह एक्स्प्लेइन किया था, ताकि बच्चे संझें, 10 के साथ, क्योंके 10 के टेबल जब आप स्टार्टिं में स्टार्ट करते हैं तो आपको बहुत बढ़ा लगता है के, ओ, 10 के टेबल, हमें नहीं नहीं बच्चों को, तो उन्होंने यह का था कि, जो 23 x 10, unit 10, यह भी unit 10, 23 x 10, यह हमें पता है, जब 23 x 10 होगा, तो 230 बन जाएगा, लेकिन बच्चों को तो नहीं पता, तो उनको हम यह बताएंगे, कि यह 10 का 0, 23 के आगे लग जाएगा, तो वो 230 बन जाएगा, यानि 23 x 10, 10 add करेंगे, तो simply 230 बन जाएगा, तो जो उनसा भी नंबर, 10 से मुल्टिप्लाय होगा, उसके आगे से, हम 0 एड कर देंगे, क्योंकि वो 10 को इस टॉपिक में, उन्होंने फिर जिरो वाले नंबर ही रखे थे, 70 divided by 10, तो उन्होंने कहा कि 70 divided by 10, 0, 0 एड कैंसल हो जाएगा, और 7 हो जाएगा, same, 200 divided by 10, 20 रह जाएगा, इसको करानी का सिंपल मकसता कि बचे 10 के टेबल से जो है, वो घब रहा है नहीं, और, 10 का टेबल जो है वो असान समझें, 60, 10 होगा तो 1 0 क्रॉस करेंगे, 100 होगा तो 2 0 क्रॉस कर देंगे, तो यह, एक सिंपल रूल था, division और multiplication के 10 के अंदर, 10 के टेबल में, कोई भी number 10 से multiply होगा तो उसके आगे 0 एड हो जाएगा, और कोई भी number 10 से divide होगा तो उसके आगे से 0 हट जाएगा, सेम, multiplication का रूल, 100 के लिए भी था, जब भी कोई unit, या कोई भी digit जो है 100 से divide होगा, तो इसके आगे 2 0 लग जाएगे, हदिए कोई भी जाएगे यागे अगे